आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है आज इस वीडियो में हम बहुभुज, बहुभुज के वर्गीकरण तथा बहुभुज के विकरण को समझेंगे अब तक ज्यामिति में हम बिंदूओं, रेखाओं, समतल और कोड़ों के बारे में जान चुके हैं इस वीडियो में हम ज्यामिति के एक अन्य महत्यपून तत्व, बहुभुज के बारे में जानेंगे जैसा कि हम देख सकते हैं कि बहुभुज शब्द दो शब्दों बहु और भुज से मिलकर बना है जिसमें बहु का मतलब होता है अनेक तथा भुज का मतलब भुजा है कोई भी बहुभुज तीन भागों से मिलकर बनता है और वो तीन भाग है भुजा, शीर्ष, तथा कौन भुजाएं वो रेखा खंड हैं जो बहुभुज बनाती हैं शीर्ष वो बिंदू है जहां भुजाएं एक दूसरे को प्रतिछेद करती हैं तथा दो प्रतिछेद करने वाली भुजाओं के बीच का स्थान कौन कहलाता है यहां इस बहुभुज में छे भुजाएं, छे शीर्ष, तथा छे कोन हैं बहुभुजों के लिए अगला महत्वपोन तथ्य यह है कि बहुभुज एक सरल बंद वक्र होता है बहुभुजों के लिए अंतिम परन्तु अति महत्वपोन तथ्य यह है कि बहुभुज दो आयामी यानि टूडी आकृतिया होती है अर्थात बहुभुजों के सभी शीर्ष, एक समान समतल यानि प्लेन पर होते हैं बहुभुज तीन आयामी यानि 3D आकृतियां नहीं हैं परन्तु इनके प्रियोग से 3D आकृतियां बनाई जा सकती हैं जैसे कि कोई डिब्बा डिब्बा बहुभुज नहीं है परन्तु इस डिब्बे की सभी फलक यानि प्रिष्ठ बहुभुज हैं तो अब हमारे पास बहुभुज की एक अर्थपून परिभाशा है, जो कहती है, बहुभुज केवल रेखाखंडों से बना एक सरल बंदवक्र है, ये सबी बहुभुज हैं. क्या आप बता सकते हैं कि क्या एक रेखाखंड से बहुभुज बनाया जा सकता है? बिल्कुल सही, नहीं बनाया जा सकता क्या दो रेखा खंडों से बहुभुज की प्राप्ती हो सकती है? जी नहीं, क्योंकि दो रेखा खंडों को जोडने से हमें दो भुजाएं एक शीष वह एक कौन तो मिलता है परन्तु यह आकरिती बंद नहीं है जसकारण ये बहुभुज नहीं है तो क्या तीन रेखा खंडों से बहुभुज बनाया जा सकता है? हाँ, तीन रेखा खंडों को जोडने से हमें एक सरल, बंद, वक्र या आकरिती मिलती है जिसके तीन भुजाएं, तीन शीर्ष तथा तीन कोड हैं जिससे किसी आकरिती के बहुभुज होने की सभी शर्तें पूरी हो जाती है इस प्रकार हम तीन या तीन से अधिक रेखा खंडों को जोड़ कर एक बहुभुज बना सकते हैं इस बहुभुज की तरह यदि हम बाकी बहुभुजों पर ध्यान दें तो पाते हैं कि प्रतेक बहुभुज में उनकी भुजाओं, शीर्षों तथा कोणों की संख्या परस पर समान है भुजाओं या शीर्षों के आधार पर हम बहुभुजों का वर्गी करन करते हैं तीन भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुजों को त्रे भुज चार भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुजों को चत्र भुज पांच भुजाओं या शीर्षों वाले बहुजों को पंच भुज छे भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुज को शत भुज साथ भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुज को सब्त भुज आठ भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुज को अश्ट भुज नव भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुज को नव भुज तथा दस भुजाओं या शीर्षों वाले बहुभुज को दस भुज कहते हैं अब अगर हम इस बहुभुज को लें और इस तरह नमांकित करें तो क्या आप शीर्ष A के आसन शीर्षों के नाम बता सकते हैं? शाबाश! शीर्ष B व शीर्ष F शीर्ष A से आसन हैं. अब शीर्ष A को उन शीर्षों से जोडते हैं, जो इससे आसन नहीं हैं. इस शटभुज के सभी शीर्षों के साथ ऐसा करने पर हमें कुछ रेखाखंड मिलते हैं. इन रेखाखंडों को हम विकर्ण कहते हैं. अता हम कह सकते हैं कि किसी बहुभुज का विकर्ण उसके किनी दो शीर्षों यानि आसन्य शीर्षों को छोड़कर को जोड़ने से प्राप्त होता है। आज इस वीडियो में हमने सीखा बहुभुज का अर्थ, बहुभुज क्या होता है, बहुभुज की परिभाशा, बहुभुज का वर्गी करण, बहुभुज का विकर्ण. अगली वीडियो में हम इन पर आधारित कुछ उदाहरन देखेंगे. झाल झाल